नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari मीडिया। चीन के एक हैकर ग्रुप ने भारत सरकार से जुड़े अहम विभागों के डॉक्यूमेंट्स को हैक करने का दावा किया है। इनमें प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ से लेकर Reliance इंडस्ट्री और Air India जैसी कंपनियां भी शामिल हैं। india टुडे के ओपन सोर्स इंटेलिजेंस टीम ने लीक हुए डेटा की समीक्षा की है। चीन सरकार से जुड़े हुए हैकिंग ग्रुप आईसून ने हाल ही में हजारों डॉक्यूमेंट, तस्वीरें और चैट मैसेज गेट हब पर पोस्ट की। इस हैकिंग ग्रुप के दो कर्मचारी ने एपी में बताया कि आईसून और चीन पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। आखिर ये फाइलें लीक कैसे हुई? एक कर्मचारी ने बताया कि इस लीक मामले को लेकर 21 फरवरी को आईसून की एक मीटिंग हुई थी। इस मीटिंग में बताया गया था कि इस घटनाक्रम से बिजनेस पर किसी तरह का असर नहीं पड़ेगा, कामकाज सामान्य तरीके से जारी रहेंगे। लीक हुए इंटरनल डॉक्यूमेंट मूल रूप से मंदारिन लैंग्वेज में थे। इसके hackers को टारगेट का पता चलता है। हैकर के निशाने पर नाटो से लेकर यूरोप सरकार और पाकिस्तान जैसे चीन के सहयोगी भी निजी संस्थान भी शामिल है। हालांकि इन लीक डॉक्यूमेंट्स में साइबर जासूसी ऑपरेशन के टारगेट का भी जिक्र किया गया। हालांकि ये व्यक्तिगत तौर पर किन लोगों को टारगेट किया जा रहा है, इसका अभी तक पता नहीं चल रहा है। इसके साथ ही पता चला है कि लीक डेटा में वित्त मंत्री, विदेश मंत्री और प्रेसिडेंटल मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर जैसे विभाग टारगेट पर थे। मई 2021 से लेकर अक्टूबर 2021 के बीच भारत और चीन सीमा पर तनाव चरम पर था। इसी के दौरान प्रेसिडेंटल मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के विभिन्न कार्यालयों से जुड़ा 5.49 जीबी डाटा हैकर के ग्रुप के हाथों लग गया। कुल मिलाकर दोस्त से लेकर दुश्मन तक हर कोई चीन के निशाने पर है। भारत के अलावा बीजिंग के कथित तौर पर अपने खास दोस्त पाकिस्तान को भी निशाना बना लिया है। अन्य स्पष्ट टारगेट में Nepal, Mongolia, Malaysia, Afghanistan, France, Thailand, Kazakhstan, Turkey भी शामिल है। लीक हुए डाटा सेट के अनुसार मई 2021 और जनवरी 2022 के बीच चीन हैकर समूह द्वारा पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में आतंकवादी विरोध केंद्र से 1.43 जीबी पोस्टल सर्विस डाटा प्राप्त किया गया था। डॉक्यूमेंट में बताया गया है कि चीन सरकार ने पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय और टेलीकम्युनिकेशन कंपनी जोंग पर भी जासूसी की मंजूरी दे दी थी। ये पहली बार नहीं है जब चीन भारत से साइबर हमले की सुर्खियों में आ गया है। 2022 में भी चीन से जुड़े hackers ने कथित तौर पर सात भारतीय पावर हब को निशाना बनाया था। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari मीडिया के साथ। धन्यवाद।